Hello दोस्तों, इस वीडियो में हम instrumentation amplifier using three op-amps का डेरिवेशन, एडवांटेजेस एंड लिमिटेशंस देखने वाले हैं। तो इसके पहले जो मैंने वीडियो बनाया था उसमें मैंने ऑलरेडी बताया था, यानी instrumentation amplifier using single op amp and instrumentation amplifier using dual op amp. उसमें हमने बताया था कि इंस्ट्रूमेंटेशन एम्पलीफायर यानी एक डिफरेंस एम्पलीफायर रहता है। तो दोस्तों यहाँ पर भी हम जो इंस्ट्रूमेंटेशन एम्पलीफायर यहाँ पर इस्तेमाल कर, कर रहे हैं थ्री op-amps के साथ, ये भी एक डिफरेंस एम्पलीफायर है। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये जो ऑप एम्प नंबर थ्री है ये एक डिफरेंस एम्पलीफायर है जिसके इन्वर्टिंग टर्मिनल को वी ओ डैश और नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल को वी ओ डबल डैश हमने यहाँ पर इनपुट अप्लाई किया है। यहाँ पर एम्पलीफायर वन और एम्पलीफायर टू जो है इसके नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल्स को वी वन और वी टू ये वोल्टेज हमने रिस्पेक्टिवली अप्लाई किए हैं। तो ये है एक नॉन इन्वर्टिंग ऑप एम्प। लेकिन देखिए दोस्तों, नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर में क्या करते हैं हम, तो ये जो इन्वर्टिंग टर्मिनल है ये ग्राउंड करते हैं। तो यहाँ पर instead of grounding the inverting terminal they are connected to the RG. तो उस, उसको वेरिएबल रेजिस्टेंस आरजी के साथ हमने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया है। ये यहाँ पर ओनली चेंज है। अब ये हो गया एक नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर। जैसे नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर आता है हम कंसेप्ट इस्तेमाल करते हैं वर्चुअल शॉर्ट की। अब वर्चुअल शॉर्ट कंसेप्ट क्या है, तो वर्चुअल शॉर्ट कंसेप्ट यानी हम हमारे जो नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल के इनपुट्स रहते हैं, यानी इन्वर्टिंग का इनपुट और नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल, इन दोनों का इनपुट हम सेम कंसिडर करते हैं। तो ये V1 और ये जो है दैट इज VA, ये दोनों सेम है। तो V1 is equals to VA, ये सबसे पहले। और सिमिलरली VB के बारे में भी, यानी एम्पलीफायर टू के बारे में भी वही रहेगा। ये जो V2 है it will be equals to VB। अब देखिए हमको फाइंड करना है VO डैश और VO डबल डैश। उसके लिए हम इसमें से फ्लो होने वाला करंट यहाँ पर फाइंड करने वाले हैं। तो ये करंट कैसे फाइंड करते हैं, तो potential difference upon resistance. Potential difference क्या है, तो ये वाला वोल्टेज माइनस ये वोल्टेज अपॉन ये वाला रेजिस्टेंस। तो ये वोल्टेज क्या है, ये है VO डैश और यहाँ का वोल्टेज है V1। तो VO dash minus V1 upon R one, ये हो गया करंट थ्रू आर वन। अब सेम करंट जा रहा है आर जी और इस आर वन से भी, तो ये जो आर जी है ये कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो ये भी हम सेम तरीके से कैलकुलेट करेंगे। दैट इज ये वाला वोल्टेज माइनस ये वाला वोल्टेज अपॉन ये रेजिस्टेंस। तो ये वाला वोल्टेज क्या है, तो ये वोल्टेज है V one. हमने ऑलरेडी बोला है कि V A is equal to V one, तो V one minus V two upon R G, ये वाला इक्वेशन, ये वाली टर्म आप यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पर आखिरी वाली जो टर्म है ये, ये आएगी करंट आर वन से जो आई पास हो रहा है, तो ये वाला वोल्टेज माइनस ये वाला वोल्टेज, ये वाला वोल्टेज है वी टू, तो V two minus V O double dash upon R one. अब देखिए दोस्तों, हमें वी ओ डैश और V O double dash find करना है, तो ये कैसे फाइंड करेंगे, तो उसके लिए हमें हमारा जो इक्वेशन आया है देखिए, इसके अगर हम फर्स्ट टू टर्म इस्तेमाल करेंगे तो वी ओ डैश हम फाइंड कर सकते हैं, और अगर हम लास्ट टू टर्म्स यानी V one minus V two upon R G equals to R one minus sorry V two minus V O double dash upon R one अगर हम इस्तेमाल करते हैं, that is last two term, तो हम V O double dash find कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए, सबसे पहली बात है कि हमें वी ओ डैश फाइंड करना है। वी ओ डैश फाइंड करने के लिए हम क्या करेंगे, तो सबसे पहले इन दोनों को सेपरेट कर देंगे, यानी डिनोमिनेटर वाली जो टर्म है इसको हम सेपरेट कर देंगे and therefore it will become V O dash upon R one minus V one upon R one equals to V one upon R G minus V two upon R G. अब हमें क्या फाइंड करना है, तो वी ओ डैश फाइंड करने के लिए हम क्या करेंगे, तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं V O dash upon R one mine is equals to, हम इसको डायरेक्टली राइट हैंड साइड पे भेज देते हैं, तो ये हो जाता है V one upon R one plus V one upon R G already वहां पर है, minus V two upon R G भी यहाँ पर ऑलरेडी है। अब देखिए दोस्तों, हम क्या करेंगे, ये जो वी वन है इसमें से वी वन कैलकुलेट, ये दो टर्म्स जो है इसमें से वी वन कॉमन निकाल लेते हैं, तो ये हो जाता है one upon R one plus ये हो जाएगा वन अपॉन आर जी। यहाँ पर हमने वी वन कॉमन निकाला है, देन ये होता है V two upon R G. अब हम इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे और सिंप्लीफाई करेंगे, तो फर्दर हमें क्या मिलेगा, ये मिलेगा हमें R one plus R G divided by R one multiplied by R G. अब ब्रैकेट में हम लिखेंगे इसको और ये हो गया मल्टीप्लाइड बाय वी वन. दोस्तों हमें वी ओ डैश कैलकुलेट करना है, तो हम ये जो आर वन है इसको राइट हैंड साइड पे भेज देते हैं, तो डेफिनेटली ये यहाँ पर इधर डिवाइड में है, इधर जाके मल्टीप्लिकेशन में आएगा। सिमिलरली इस टर्म के लिए भी ये मल्टीप्लाई करेगा, तो ये हो जाएगा further V two upon R G multiplied by R one. अब देखिए हम इसको, ये जो आर वन है ये आर वन और ये आर वन कैंसिल हो जाता है, and therefore V O dash will be equals to R one plus R G upon R G.
multiplied by V one, ये हो गई एक टर्म, माइनस अब R one upon R G, मैं दोनों रेजिस्टेंस साथ में लिख लेता हूँ, तो R one upon R G multiplied by V two, ये हो गया हमारा इक्वेशन नंबर टू। अब हमें V O double dash find करना है, तो V O double dash find करने के लिए हम फिर, फिर से इसे सेपरेट करेंगे। सेपरेट करने के बाद वी ओ डैश को राइट हैंड साइड पे भेजेंगे और इन दोनों टर्म्स को लेफ्ट हैंड साइड पे लेके आते हैं, और वी ओ डैश को सेम मेथड से अगर हम फाइंड करते हैं तो हमें मिलता है R one plus R G upon R G multiplied by V two minus R one upon R G times V one. इसको दे देते हैं हम इक्वेशन नंबर थ्री। अब देखिए दोस्तों, हमें फर्दर इसको सॉल्व करना है और वी ओ फाइंड करना है। तो देखिए वी ओ क्या है, तो output voltage of this difference amplifier. तो डिफरेंस एम्पलीफायर का जो इक्वेशन रहता है वो क्या है, ये है R F upon R one. अगर ये दोनों रेजिस्टेंस और ये दोनों रेजिस्टेंस सेम रहते हैं तो R F upon R one times ये वाला वोल्टेज माइनस ये वाला वोल्टेज, यानी non inverting voltage minus inverting. Non inverting का V O dash, V O double dash है और ये है वी ओ डैश, इसीलिए ये आता है V O is equal to R F upon R one times V O double dash minus V O dash. अब V O double dash, V O double dash की, सॉरी, वी ओ डैश और वी ओ डबल डैश की जो रिस्पेक्टिव वैल्यूज है अगर हम यहाँ पर पुट करते हैं तो हमें कुछ इक्वेशन इस तरह से मिलेगा। अब हम क्या करेंगे, ये जो स्क्वायर ब्रैकेट है इसको इस मल्टीप्लिकेशन के साथ सिंप्लीफाई कर देंगे, तो सॉरी इस नेगेटिव साइन के साथ सिंप्लीफाई करते हैं तो ये स्क्वायर ब्रैकेट यहाँ पर मूव हो जाएगा और ये हो जाएगी टर्म माइनस और ये टर्म हो जाएगी पॉजिटिव। तो देखिए हमें कुछ इस तरह से इक्वेशन मिलेगा। अब देखिए दोस्तों, हमें V2 और V1 वाली टर्म्स सेम करनी है, तो ये है हमारी V2 वाली टर्म्स। अब यहाँ पर ऑब्जर्व कीजिए कि ये है one plus R one upon R G times V two और ये है R one upon R G times V two. अब देखिए ये one plus R one R G दो बार आ रहा है, इसीलिए हम इसको twice R one R G करेंगे, ये हो जाएगा वी टू के साथ। और सिमिलरली ये निगेटिव साइन के साथ आर वन आर जी और ये आर वन आर जी का एडिशन हो जाएगा विथ निगेटिव साइन, तो ये हो जाएगा one plus twice R one upon R G, और हमें कुछ इस तरह से हमारा इक्वेशन मिलेगा। अब दोनों देख सकते हैं कि ये और ये टर्म सेम है, सिर्फ चा-, क्या चेंज है, तो ये मल्टीप्लाइड बाय वी टू है और ये मल्टीप्लाइड बाय वी वन है। तो इसमें से अगर हम इसको कॉमन निकालते हैं तो हमारा जो output voltage है वो हमें मिलता है R F upon R one times one plus two twice R one R G, जो हमने कॉमन यहाँ पर निकाला है, multiplied by V two minus, ये देखिए यहाँ पर निगेटिव साइन है तो V two minus V one. अब देखिए ये हो गया हमारा डिफरेंस एम्पलीफायर का इक्वेशन, क्योंकि ये V one minus V two है और ये हो गया हमारा गेन। अब इस गेन को वेरी करना है तो हमें क्या है करना है, ये जो आर जी रहता है इसको वेरी कर, करना पड़ेगा। Just by varying R G we can vary the output voltage. Limitation जो है हमारे IA using three op amp के, तो इसमें क्या है, बहुत सारे रेजिस्टेंस इस्तेमाल करते हैं तो gain depends on this resistances. Then यहाँ पर हमें अब बहुत सारे रेजिस्टेंस इस्तेमाल करते हैं तो टॉलरेंस बैंड का इस्तेमाल होगा। टॉलरेंस बैंड से जो हमारा रेजिस्टेंस की एक्यूरेसी है वो कम हो जाएगी, इसीलिए हमें फर्दर प्रिसीजन रेजिस्टेंस इस्तेमाल करना पड़ेगा उस एक्यूरेसी को सेटअप करने के लिए, जो कि थोड़ा सा एक्सपेंसिव रहेगा। Then gain changes due to change in temperature. तो ये तीन लिमिटेशंस है, लेकिन एडवांटेजेस भी है। तो आरजी वेरी करने के साथ साथ हम हमारा जो गेन है यानी आउटपुट वोल्टेज फर्दर उसको भी हम वेरी कर सकते हैं। और एक एडवांटेज है that is C M R R, that is common mode rejection ratio, इसका हाई रहता है। कॉमन मोड रिजेक्शन रेशियो में क्यों हाई रहेगा, क्योंकि ये कॉमन मोड सिग्नल्स को ऑलरेडी इनपुट्स में ही रिजेक्ट कर देता है। Thank you.